नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9. स्वागत है आपका पसंदीदा कार्यक्रम economicom में। economicom में क्या कुछ होगा आज, कुछ ऐसा बताएंगे आपको जो यहां से बदल रहा है, नए मोड़ पर कुछ शो पहुंच रहे हैं। आज होगी अर्थात की नई किस्त। किस्त आज की थोड़ी सी अनोखी है, नई है। आज बात होगी अमेरिका की, आज बात होगी रूस की। क्या अनोखी बात है ये जानेंगे आप अर्थात में। इसके बाद आपके सवालों के जवाब, दो बड़े सवाल आए हैं, बुनियादी चीजों पे आए हैं, बिजली पर, पानी पर। दोनों सवाल आपके जवाब अंशुमान जी देंगे, तैयारी पूरी है। इसके बाद आपकी इनकम की बात होगी। इनकम की खाने में क्या खास है ये देखेंगे। किस्सों के सिक्के से जुड़ी एक खास जानकारी आज आपको देंगे। और चलते चलते अंशुमान जी बताएंगे एक किताब या वेब सीरीज के बारे में, क्या उन्होंने पढ़ा या क्या उन्होंने देखा जो वो चाहते हैं कि हम भी देखें, उनके फॉलोअर देखें, उनके दर्शक देखें, जिससे उनको कुछ नया सीखने को, समझने को मिल सकता है। अब शुरुआत करते हैं अर्थात पर। अंशुमान जी ने इस बार अर्थात एक ऐसी चीज पर लिखा है जो शायद आपकी नजर से छूटी होगी। अब आप कहेंगे यार हम मनी सेंट्रल देखते हैं, economicom देखते हैं, Money9 पर इतना समय बताते हैं, बिताते हैं, फिर छूटा कैसे? मैं आपको हिंट देता हूं। देखिए, रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, ठीक है, हमला किया, प्रतिबंध लगे, प्रतिबंध लग गए। कैसे प्रतिबंध लगे कि हम रूस से कुछ नहीं लेंगे, रूस को कुछ नहीं देंगे, यानी कि आयात निर्यात पर प्रतिबंध का केंद्र था। गैस नहीं लेंगे, तेल नहीं लेंगे, तमाम प्रतिबंध थे। डॉलर यूज नहीं करने देंगे, बैंक अकाउंट बंद कर देंगे, कंपनियां निकाल देंगे। बहुत ताबड़तोड़ प्रतिबंध थे, बहुत तीखे प्रतिबंध थे। लेकिन क्या आपको पता है, एक चीज ऐसी थी इस प्रतिबंध की लिस्ट से जो दूर थी, यानी कि वो युद्ध से पहले भी आ रही थी, जा रही थी, युद्ध के बीच भी आ रही है, जा रही है, और युद्ध शायद शांत हो जाएगा उसके बाद भी आएगी जाएगी। अब आप कहेंगे ये चीज क्या है, ये पूछेंगे अंशुमान जी से कि ये चीज क्या है। लेकिन इसके कई और धागे भी खोलेंगे। जैसे ऐसी क्या मजबूरी थी कि ये सामान, ये वस्तु जो हम वहां से आयात कर रहे थे, निर्यात कर रहे थे, ये हम रोक नहीं पाए। कौन से ऐसे अनुबंध थे, कौन सी ऐसी संधियां थीं, कौन सी ऐसी मजबूरियां थीं जिसने अमेरिका को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। लेकिन बात इस बार एक वैज्ञानिक से शुरू हो रही है। सर, कौन वैज्ञानिक है और क्या वो चीज है, इन दोनों पर आप पर्दा उठाइए। आपका स्वागत है आज के शो में।
economicom में आप सबका स्वागत है। शुभम ने जिस तरफ इशारा किया वो ये कि अमेरिका ने रूस पर अपने इतिहास के, शीत युद्ध के बाद के इतिहास के सबसे बड़े और सबसे भयानक प्रतिबंध लगाए। ऐसे प्रतिबंध कभी नहीं लगे। सब कुछ सब कुछ जो भी अमेरिका से खरीदा जा रहा था, अमेरिका रूस से खरीद रहा था, वो सब रोक दिया गया। आपको पता है, चूंकि नाटो ने, अमेरिका ने प्रतिबंध लगाए थे तो नाटो ने भी लगाए। लेकिन एक बेहद बेहद महत्वपूर्ण, छोटी मोटी चीज़ नहीं, बेहद महत्वपूर्ण और कीमती चीज़ ऐसी थी जो अमेरिका बराबर रूस से अभी भी खरीद रहा है और और रूस में आ रही है, और उसको लेकर अमेरिका में वो गजब का हंगामा मचा है। चूंकि आप उन सुर्खियों से शा, शा, शायद परिचित नहीं है, तो हम इसलिए हम आपको उस आ, सियासत के या डिप्लोमेसी के उन अंधेरे गहरे कोनों की तरफ ले चलते हैं जहां आप जो सोचते हैं वैसा बिल्कुल नहीं होता, बल्कि उससे कुछ उल्टा होता है। लेकिन जब शुभम ने इशारा किया कि हम एक वैज्ञानिक का नाम का की तरफ इशारा किया। दरअसल अमेरिका के जो पॉलिसी मेकर्स हैं, अमेरिका के सीनेटर्स और कांग्रेसमैन हैं, वो इस समय क्लास फुक्स को कोस रहे हैं। हमेशा की तरह हम बार बार क्लास फुक्स को को याद कर रहे हैं। क्लास फुक्स का नाम अगर आपने आप न्यूक्लियर सियासत और डिप्लोमेसी से परिचित हो तो शायद आपने नहीं सुना हो, और आ, सुना हो और नहीं सुना हो तो हम बताते हैं कि क्लास फुक्स न्यूक्लियर डिप्लोमेसी के और न्यूक्लियर पॉलिटिक्स की तकनीकों के सबसे कुख्यात व्यक्ति हैं। सबसे सबसे ज़्यादा कुख्यात व्यक्तियों में क्लास फुक्स को जाना जाता है। क्लास एक जर्मन वैज्ञानिक थे। वो जापान में पर जो हिरोशिमा और नागे नागासाकी पर एटम बम डाला गया था, उसके लिए जो परियोजना बन बनी थी जिसका नाम मैनहट्टन प्रोडक्ट प्रोजेक्ट था, उसमें काम करते थे। इसका जिक्र आप एक और एक नामिका में सुन चुके हैं, जिसके ऊपर अभी एक मूवी आने आने वाली है ओपेनहाइमर पर पर जो इस इस प्रोजेक्ट के के सबसे प्रमुख वैज्ञानिक थे। तो मैनहट्टन प्रोजेक्ट में वो वो ओपेनहाइमर के साथ काम करते थे। दूसरे विश्व युद्ध के बाद 1950 में क्लास फुक्स को ब्रिटेन में गिरफ्तार किया गया। उनको वहाँ और उन्हें आ, उस गिरफ्तारी के बाद जो रहस्य खुले और जो पता चला, उससे पूरी दुनिया उन्हें एटॉमिक स्पाई के नाम से जानती है। पूरी दुनिया में उनको अनोखा का अनोखे तरीके की की आ, का विशेषण मिलता है उनको, क्लास फुक्स को उन्हें एटॉमिक स्पाई माना जाता है। आ, वैसे मजाक करने वाले कहते हैं कि क्लास फुक्स ही वो अकेले व्यक्ति थे जिन्होंने दुनिया में एटॉमिक तकनीकों में संतुलन पैदा किया था। दरअसल फुक्स ने अमेरिका के गोपनीय न्यूक्लियर प्रोजेक्ट की और नाभिकीय बम प्रोजेक्ट की जानकारी रूस तक पहुंचाई थी। वो पहले ऐसे स्पाई थे, उससे पहले तक दुनिया में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी और बम बनाने की तकनीक किसी के पास नहीं थी। माना जाता है कि क्लास फुक्स ने मैनहट्टन प्रोजेक्ट से वो सारी जान कई सारी जरूरी जानकारियां चुराई और उसे रूस तक पहुंचाया, और उसकी वजह उसकी मदद से ही रूस ने 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, ये तारीख बार बार इतिहास में याद की जाती है, कजाकिस्तान का एक जगह है सेमपलाटिंस्क, जहां पर अपना पहला न्यूक्लियर वेपन टेस्ट किया था कजाकिस्तान के सेमपलाटिंस्क में 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। अब आप कहेंगे कि इस वक्त क्लास फुक्स और कजाकिस्तान और सेमपलाटिंस्क की याद क्यों की जा रही है? उसकी वजह यह है कि मामला काफ़ी पेचीदा हो गया है। हुआ यूं कि जब पिछले साल रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, उसके बाद अमेरिका ने आगे बढ़कर रूस पर तरह तरह के प्रतिबंध लगा दिए। नाटो देशों ने और यूरोप ने उन प्रतिबंधों को का को पालन किया और दुनिया के कई सारे देशों ने प्रतिबंधों को पालन किया। अमेरिका ने रूस से तेल का, कोयले का, गैस का हर तरीके का आयात बंद कर दिया, खासतौर से तेल और कोयले का आयात बंद कर दिया। पूरी दुनिया इनके नक्शे कदम पर चली, ऊर्जा की महंगाई आ गई।
आ, लेकिन जब प्रतिबंधों की पूरी सूची ध्यान से पढ़ी दुनिया के लोगों ने, तो इसमें एक चीज शामिल नहीं थी शुभम, और वो था यूरेनियम।
ओके।
इस पूरी प्रतिबंध की सूची में यूरेनियम शामिल नहीं था, यानी अमेरिका ने रूस से आने वाले, अमेरिका के भीतर, दुनिया को छोड़ दीजिए, अमेरिका में से रूस में रूस से आने वाले यूरेनियम पर पाबंदी नहीं लगाई थी। अब युद्ध को एक साल बीत चुका है, पुतिन के खिलाफ एक छोटी मोटी बगावत हो चुकी है। आपको इस बात को जानकर आश्चर्य होगा कि अमेरिका आज भी रूस से यूरेनियम का आयात कर रहा है। अमेरिका, रूस तमाम प्रतिबंधों के बाद भी रूस का यूरेनियम लेकर आ, आ, russian शिप्स आज भी अमेरिका पहुंचते हैं, क्योंकि अमेरिका अपनी जो एटॉमिक एनर्जी की ज़रूरत है उसका करीब 14 परसेंट यूरेनियम रूस से ही मंगाता है। और इसके लिए हर साल अमेरिका रूस को एक अरब डॉलर के यूरेनियम के खरीद का भुगतान करता है, और ये भुगतान तमाम प्रतिबंधों के बाद आज आज भी जारी है। है ना कितनी आश्चर्य की बात कि आ, पूरी दुनिया में जब प्रतिबंध लगाए गए तब अमेरिका एक चीज में रूस का मोहताज अभी तक बना हुआ, और ऐसा क्यों है, इसका पीछे का किस्सा बेहद दिलचस्प है।
सोच के देखिए आपकी, आप आमने सामने खड़े हैं, आपने कहा कि हमने आपको सजा दी, प्रतिबंध लगा दिया, आपके यहाँ से कुछ नहीं लेंगे, लेकिन आप कह रहे हैं नहीं यार एक चीज़ देते रहना, चलो तुम कुछ करो लेकिन हमको यूरेनियम देते रहना। सर लेकिन ऐसी कौन सी शर्तें थीं जिनसे ये लोग बंधे थे और इतने ज़्यादा बंधे थे कि यूरेनियम देने वाला और लेने वाला दोनों सहमत थे कि ठीक है देते रहेंगे?
यूरेनियम या न्यूक्लियर फ्यूल जिसको हम कहते हैं, वो अमेरिका और रूस के बीच जो सियासत है उसका सबसे पेचदार और सबसे आ, सबसे उलझा हुआ हिस्सा है, जिसके बारे में आमतौर पर अमेरिका और रूस के के लोग, अमेरिका और रूस के जो नीति निर्माता वो बात भी नहीं करना चाहते। दुनिया के नक्शे पर, दुनिया के इतिहास में रूस और अमेरिका ऐतिहासिक रूप से एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं और शत्रु भी कहा जा सकता है, क्योंकि एनिमी कंट्री का भी एक कॉन्सेप्ट होता है, एनिमी नेशन का भी कॉन्सेप्ट होता है। मगर दोनों देश अंदर खाने एक ऐसे इतिहास से बंधे हैं जिसके लिए, जिसने बाइडेन को रूस का मोहताज बना दिया। ऐसी परिस्थिति में जबकि पूरी दुनिया से से रूस को आमतौर पर काट कर किनारे कर दिया गया, पर एक ऐसा इतिहास है जिस इतिहास से बाइडन और अमेरिका बंधा हुआ है, जिसकी वजह से रूस के यूरेनियम के मोहताज बन गए बन गया अमेरिका। हुआ ये कि हम क्लास फुक्स से की तरफ लौटते हैं। क्लास फुक्स की मदद से जो सूचनाएं मिली उसके आधार पर अगस्त उन्नीस सौ उनचास में रूस ने अपने एटम बम का प्रायोगिक परीक्षण किया था, जो उसका नाभिकीय बम था। इसका छद्म नाम था आर डी एस वन, और इसे एक जेट इंजन बनाकर बताकर इसे मतलब एक स्पेशल जेट इंजन के नाम से इसको छद्म नाम से टेस्ट किया गया था। कजाकिस्तान में जो विस्फोट हुआ था, इस परीक्षण से करीब 22 किलोटन टीएनटी के आसपास एनर्जी निकली थी, और यही वो मुकाम था कजाकिस्तान का, वो सेमिपलाटिंस्क का इलाका था जहां से दुनिया में न्यूक्लियर हथियारों की होड़ शुरू हुई। और आ, पहले तकनीक केवल अमेरिका के पास थी, रूस ने इस तकनीक को विकसित कर लिया और इसके साथ दुनिया के दो बड़े देश नाभिकीय हथियारों की होड़ में चले गए और एक लंबा दौर नाभिकीय हथियारों के दौर का, के दौर, दौड़ का चला। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे का समय दुनिया में कोल्ड वार के नाम से याद किया जाता है। आपको पता है कि एक शीत युद्ध चलता था अमेरिका और रूस के बीच में।
यही वो समय था जब अमेरिका और रूस ने दुनिया को तबाह कर देने वाले हथियारों का पूरा जखीरा बना डाला। प्रतिस्पर्धी तौर पर जितने हथियार अमेरिका बनाता था उतने ही हथियार अपना न्यूक्लियर हथियार रूस भी बनाता था। उन्नीस सौ बासठ में एक मौका ऐसा आया जब क्यूबा में मिसाइल संकट हुआ, और वो ऐसा मौका था जब ये लगा कि अब यहाँ अगर वो मिसाइल संकट अपने चरम पर पहुंचता तो अमेरिका और रूस के बीच न्यूक्लियर वार की नौबत आ जाती है। माना जाता सबसे करीबी क्षण था जिससे वापस लौटी दुनिया, नहीं तो वहां अमेरिका और रूस के बीच एक न्यूक्लियर वार शुरू हो जाता। लेकिन वही वो संकट था, वही वो मुकाम था जहां से अमेरिका और रूस को एहसास हुआ कि भाई ये हम कर क्या रहे हैं, हाथ में Uranium लेके हम जो घूम रहे हैं ये तो पूरी दुनिया को तबाह करने वाला है। और वहीं से उसी क्यूबा के संकट के बाद 1960 के दशक में पहली बार ये समझ बनी कि अब न्यूक्लियर हथियारों को कम किया जाना चाहिए, न्यूक्लियर होड़ को खत्म किया जाना चाहिए, नाभिकीय हथियारों को कम करना चाहिए। उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच अमेरिका और रूस के बीच एक वार्ताओं का लंबा दौर चला, जिन वार्ताओं को स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक्स कहा जाता है, साल्ट कहा जाता है। ये वार्ताएं काफ़ी चर्चा में, इन पर बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं, इनके ऊपर बहुत सारे सारे संस्मरण हैं। इस साल्ट पहली श्रृंखला थी जिस श्रृंखला के तहत अमेरिका और रूस पहले मेज पर आमने सामने बैठे और फिर उन्होंने तय किया कि ये न्यूक्लियर हथियारों की होड़ को सीमित किया जाए, इसे बंद किया जाए, इसे कम किया जाए।
सीमित करेंगे।
इस साल्ट के बाद निकली वो बड़ी संधियां जिन संधियों से न्यूक्लियर हथियारों की होड़ दुनिया में रुकना शुरू हुई, और उन संधियों का ही हिस्सा आज अमेरिका की इस मोहताजी से है जिसके लिए वो रूस पर निर्भर हो रहा है।
सर, कौन सी वो संधियां थीं, कौन से वो कार्यक्रम थे जो तय हुए और जिन पर आज तक वो देश चल रहे हैं?
दो बड़ी संधियां थीं, एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल और एक इंटरमीडिएट फोर्सेस न्यूक्लियर फोर्सेस, जिनको कि हम मिसाइल और नाभिकीय हथियारों को रोकने की संधियां कहते हैं। आईएनएफ संधि जो हुई थी, जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण संधि मानी जाती है, इंटरमीडिएट न्यूक्लियर फोर्सेस संधि, इस पर उस समय रोनाल्ड रीगन ने दस्तखत किए थे। गोर्बाचोव उस दौरान यूएसएसआर में नए तरीके की व्यवस्था, लोकतंत्र और पेरेस्ट्रोइका और और ओपननेस लेकर आए थे। गोर्बाचोव और रेगन के बीच में एक बड़ा ऐतिहासिक समझौता हुआ था, वही उस उस समझौते ने पूरी दुनिया की दिशा बदल दी थी। हालांकि उसके बाद यूएसएसआर बिखर गया था। इन इस समझौते की छाया में अमेरिका और रूस दोनों ने अपने नाभिकीय हथियार खत्म करने का फैसला लिया और नाभिकीय हथियारों को, न्यूक्लियर हथियारों को कम करने का फैसला किया। Uranium के लिए रूस पर अमेरिका की डिपेंडेंस का या निर्भरता का या मोहताजी का किस्सा यहीं से शुरू होता है, जो आज बेहद दिलचस्प ढंग से एक अनोखे मुकाम पर आ गया है। हुआ यह कि जो हथियार रूस के पास थे उन्हें खत्म करने के लिए कार्यक्रम बनाया गया था जिसका नाम था मेगाटन्स टू मेगावाट, यानी जो न्यूक्लियर मेगाटन में Uranium जिसको मेगाटन से बनाया गया था, उन मेगाटन Uranium को मेगावाट में बदला जाना था, यानी वो जो हथियार उनसे बिजली बदलना था, जिससे जिससे दुनिया तबाह हो सकती थी उससे दुनिया में उजाला लाया जाए।
वार्ड में चुन बिजली में बदल दिया जाए।
इस कार्यक्रम का नाम था मेगाटन्स टू मेगावाट। यह कार्यक्रम उन्नीस सौ बानवे में लॉन्च हुआ, इस समझौते के बाद जो गोर्बाचोव और रेगन के बीच समझौता हुआ था।
हुआ ये कि जब ये समझौता हुआ शुभम गोर्बाचोव और और रेगन के बीच में, तब दुनिया को पता चला कि रूस ने तो यूरेनियम का वेपन ग्रेड यूरेनियम, हथियार बनाने लायक यूरेनियम का इतना बड़ा जखीरा जमा कर लिया है कि वो कई वर्षों तक, कई दशकों तक दुनिया में बिजली बनाने के काम आ सकता है। इतना यूरेनियम इनरिच करके रशिया ने अपने यहाँ इकट्ठा कर लिया था वेपन ग्रेड यूरेनियम के तौर पर। अब जब हथियार नष्ट हुए तो यूरेनियम का क्या होगा? हर हथियार के भीतर एक यूरेनियम का यूरेनियम का हिस्सा लगा हुआ है, हाईली इनरिच्ड यूरेनियम, उसे खत्म कैसे किया जाए? क्योंकि इतना यूरेनियम डिस्ट्रॉय करने के अपने अपने लॉसेज, अपने नुकसान है, इन्वायरमेंटल डैमेज है। कजाकिस्तान में हमको रूस की जो नाभिकीय परियोजना है उसके असर रेडिएशन के तौर पर कजाकिस्तान में अभी भी दिखते हैं।
देखते हैं अभी भी।
तो आ, इसके लिए क्या हुआ कि अमेरिका और रूस ने मिलकर एक समझौता किया और एक तरीका निकाला जिसमें उन्नीस सौ तिरानवे से 2013 तक करीब 500 टन के 500 मीट्रिक टन के आसपास जो HEU बोलते हैं, इसको तकनीकी भाषा में हाईली इनरिच्ड यूरेनियम बोलते हैं, जो वेपन ग्रेड यूरेनियम होता है जिससे हथियार बनाए जा सकते हैं, इसे लो इनरिच्ड यूरेनियम में बदला गया जिसको कि LEU बोलते हैं। यानी उस यूरेनियम की रास, की रासायनिक संरचना और व्यवस्था बदलकर उसे हथियार के का, के काम में ना आने लायक बनाया गया और उस यूरेनियम का इस्तेमाल बिजली के लिए शुरू किया गया, उसे बिजली की आपूर्ति के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया गया। 500 टन के आसपास, 500 मीट्रिक टन यूरेनियम बहुत होता है और वेपन ग्रेड यूरेनियम का के हिसाब से अगर आप 500 metric ton highly enriched uranium देखें तो कितना बड़ा जखीरा था जो दुनिया को तबाह कर सकता था। उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार तेरह तक क्रमशः धीमे धीमे जो न्यूक्लियर इनरिचमेंट प्लांट थे रूस के, उन्होंने इसे बदलना शुरू किया। ये सारा काम हुआ अमेरिका की एक सरकारी कंपनी थी, उसकी निगरानी में, देखरेख में, उसका नाम था यूनाइटेड स्टेट्स इनरिचमेंट कॉरपोरेशन, ये अमेरिका की सरकारी कंपनी थी। हुआ ये कि रूस ने कहा कि हम हथियार खत्म कर रहे हैं, यूरेनियम को हम हाईली इनरिच्ड से लो इनरिच्ड में बदल रहे हैं, इसका हम करेंगे क्या? अमेरिका ने चूंकि इस पूरे मामले में पहल की थी और हथियार की होड़ को खत्म करने के लिए राजी किया था और मेगाटन्स टू मेगावाट कार्यक्रम चलाया था, तो अमेरिका ने कहा कि यूरेनियम हमको बेच दिया जाए, जो जिस यूरेनियम को रूस अपने हथियारों से निकाल रहा है, हथियारों को नष्ट करने के बाद निकाल रहा है। अमेरिका ने इस यूरेनियम को खरीदना शुरू कर दिया और इस यूरेनियम से अपने यहाँ परमाणु बिजली घर जो बने हुए थे उनको चलाना शुरू कर दिया। मेगाटन टू मेगावाट कार्यक्रम 2013 में खत्म हो गया, क्योंकि जितने हथियार पहचाने गए थे, से रखे गए थे, वो सारे हथियार खत्म हो गए हो गए। लेकिन इस पूरे अवधि में के दौरान शुभम, अमेरिका के बिजली घर रूस के यूरेनियम के आदी हो गए, आदत हो गई और रूस में धीरे धीरे रूस के यूरेनियम का की आपूर्ति इस तरह से निर्भरता के तौर पर अमेरिका के न्यूक्लियर पावर के भीतर पहुंच गई कि अपने न्यूक्लियर की खोज, अपने यूरेनियम ईंधन की खोज, उसकी तैयारी, ये सब बंद हो गई।
रूस को हम ये कहें कि रूस को अमेरिका की यूरेनियम की ऐसी लत लगी कि उसने अपने यूरेनियम इनरिचमेंट प्लांट ही बंद कर दिए, कई सारे प्लांट बंद कर दिए गए। अब अमेरिका के विशेषज्ञ इस समय जब रूस और अमेरिका के बीच युद्ध हो रहा है तो वहाँ बेहद बेचैनी है। आप अगर लोगों से बात करें इसको समझने के लिए, इस पूरी पूरे किस्से को समझने के लिए, हम पिछले एक दो हफ्ते के भीतर अमेरिका में कई लोगों से बात कर रहे थे, कई एक्सपर्ट से समझने की कोशिश कर रहे थे कि हो क्या रहा है। तो उन्होंने कहा कि अब वो कह रहे हैं कि अब अमेरिका की सरकार से सवाल पूछे जा रहे हैं कि भाई अगर आपने अपनी तकनीकों में निवेश किया होता, अपने लेवल पर, पर यूरेनियम की टेक्नोलॉजी, इनरिचमेंट की टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट किया होता तो शायद आपको रूस को का इस तरह से मोहताज नहीं होना पड़ता।
तो आज ये नौबत नहीं आती। तो सर, क्या अभी भी यूरेनियम अमेरिका की इतनी बड़ी उलझन है कि तमाम विवादों के बाद, युद्ध के बाद भी अमेरिका को मजबूर होना पड़ रहा है?
बहुत बड़ी यही अमेरिका का सबसे बड़ा पशोपेश है और हम जिस पशोपेश में असमंजस में फंसा हुआ है कि प्रत्यक्ष रूप से पूरी दुनिया में प्रतिबंध लगाने के बाद भी अमेरिका एक सबसे महत्वपूर्ण स्ट्रेटेजिक रिसोर्स, जो कि एक स्ट्रेटेजिक फ्यूल है यूरेनियम, उसके लिए पूरी तरह मोहताज है। हुआ ये कि अब जो खबरें अमेरिका के अखबारों में आ रही हैं, जब हम इसको इस पर बातचीत करने की कोशिश कर रहे थे तो पता चला कि अमेरिका के का जो एक पश्चिमी राज्य ओहियो, वहाँ एक न्यूक्लियर संयंत्र जो सुनसान पड़ा है, उसकी खबरें वहाँ के लोकल के अखबारों में छप रही हैं। इसको पाइकटन का ये संयंत्र और ये कहा जाता है कि यहाँ से नाभिकीय ऊर्जा के लिए ईंधन सप्लाई किया जाता है, मतलब यूरेनियम की आपूर्ति की जाती है जो अमेरिका के अलग अलग न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में जाती है। अब यहाँ से सप्लाई मुश्किल में है क्योंकि बीते एक बरस से कई सारी समस्याएं आ रही हैं रूस से यूरेनियम लाने में, खींचतान कर रूस से यूरेनियम तो आ रहा है, लेकिन अब यूरेनियम को लंबे समय के लिए लेना होता है तो तैयारियां मुश्किल दिखाई दे रही हैं। उत्तर पूर्व में अगर आप अमेरिका में देखें तो अमेरिका में जो नॉर्थ उत्तर पूर्व की एपलेशियन वैली है, वहाँ भी एक बड़ा न्यूक्लियर इनरिचमेंट संयंत्र है, जो भी कहा जा रहा है कि जो आंशिक तौर पर चल रहा है, क्योंकि सारी सारी हाईली सीक्रेट एस्टेब्लिशमेंट्स होते हैं तो इनके बारे में लिमिटेड सूचनाएं बाहर आती हैं, पर बताया जा रहा है कि वहाँ भी पर्याप्त क्षमता का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। अब अमेरिका के अखबारों में यूरेनियम की कमी या भविष्य में आने वाली यूरेनियम की कमी चर्चा में है। अब राष्ट्रपति जो बाइडेन बुरे फंस गए हैं। जो बाइडेन पर्यावरण पर संधि के आ, पे जो ग्लोबल संधि हुई उसको उसका नेतृत्व कर रहे थे। उन्होंने पूरी दुनिया में यह संधि करा कराई कि कार्बन उत्सर्जन करने वाली बिजली तकनीकों को रोका जाना चाहिए, कोयले से बिजली बनाया जाना रोका जाना चाहिए। ऐसी स्थिति में आपको न्यूक्लियर ऊर्जा चाहिए क्योंकि वही सुरक्षित है, उसके उससे कोई कार्बन नहीं निकलता, उससे कोई पॉल्यूशन नहीं होता। इसके अलावा जो दो विकल्प हैं वो पवन और सौर ऊर्जा है, पर वो मौसम पर निर्भर हैं। ये माना जाता है कि जब भी दुनिया कोयले से थर्मल पावर से आ, से नॉन पॉल्यूटिंग बिजली के उत्पादन की तरफ जाएगी तो न्यूक्लियर उसका सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होने वाला है। और अमेरिका में आ, जो बाइडन को अपने यहाँ न्यूक्लियर ऊर्जा ऊर्जा को, नाभिकीय ऊर्जा को या परमाणु बिजली को बढ़ावा देना है ताकि अमेरिका में निर्भरता खत्म हो सके। आ, उनका लक्ष्य है कि 2035 तक अमेरिका का पूरा पूरा एनर्जी प्रोडक्शन कार्बन फ्री हो जाएगा, यानी जितना भी जितनी भी ऊर्जा बनेगी उसमें कार्बन का कोई हिस्सा नहीं होगा। और ऐसा करने के लिए आप केवल पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा के आधार पर नहीं चल सकते, मतलब विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी के आधार पर नहीं चल सकते। इसके लिए आपको अगर कोयला खत्म होगा तो आपको यूरेनियम पर डिपेंड होना पड़ेगा और यूरेनियम से बिजली बननी शुरू होगी। और मुद्दा यह कि न्यूक्लियर एनर्जी काफ़ी विवादित है, काफ़ी कंट्रोवर्शियल है और उसको लेकर डर भी है। चेरनोबिल याद है लोगों को, फुकुशिमा लोगों को याद है। अमेरिका में इन न्यूक्लियर इनरिचमेंट को लेकर बहुत विरोध होता रहा है, इसलिए अमेरिका की सरकारें बहुत आगे बढ़कर न्यूक्लियर इनरिचमेंट पर निवेश नहीं कर पाती, आगे कर नहीं पाती।
नहीं कर पाते हैं।
तो उनको लगता है कि अगर रूस से इनरिच्ड यूरेनियम हमारे पास सप्लाई होकर आ रहा तो हम उससे बिजली बनाने की तैयारी कर रहे हैं। और ये और एक वजह थी कि रूस के ऊपर अमेरिका की निर्भरता यूरेनियम के लिए लगातार बढ़ती चली गई, क्योंकि हाल हर दशक में कोई ना कोई एक छोटा मोटा न्यूक्लियर हादसा हुआ और अमेरिका में इस बात का विरोध बढ़ा कि न्यूक्लियर का यूरेनियम इनरिचमेंट की फैसिलिटीज़ को ज़्यादा नहीं बढ़ाया जाना चाहिए। अब आंकड़े देखिए, यहाँ से आपको समझ में आएगा कि रूस पर निर्भरता की स्थिति क्या है और रूस ने कितना बड़ा नाभिकीय ताकत बनाई थी। दुनिया की 50 परसेंट यूरेनियम इनरिचमेंट कैपेसिटी अकेले रूस के पास है। मतलब दुनिया में जितनी भी यूरेनियम इनरिचमेंट कैपेसिटीज़ हैं हैं उसमें से 50 परसेंट हिस्सा रूस के पास है। लेकिन इसकी की जो मैक्सिमम सप्लाई है वो कजाकिस्तान से होती है, क्योंकि कजाकिस्तान दुनिया में यूरेनियम की आपूर्ति का सबसे बड़ा केंद्र है। सबसे प्राकृतिक तौर पर यूरेनियम की सबसे ज़्यादा प्राप्ति या सबसे ज़्यादा उपलब्धता कजाकिस्तान में है। कजाकिस्तान से ये यूरेनियम रूस आता है, रूस के संयंत्रों में इसका इनरिचमेंट होता है और इसके बाद यहाँ से इसे दुनिया में निर्यात किया जाता है। तो यूरेनियम कजाकिस्तान का है पर वाया रूस इनरिचमेंट होकर आता है। इनरिचमेंट सबसे महत्वपूर्ण है कि यूरेनियम को निकालने के बाद उसे किसी एक जगह फैक्ट्री में इनरिच किया जाता है और तब उसे भेजा जाता है। आ, एक अमेरिका की कंपनी है, उसका नाम है कॉन्स्टलेशन, जो अमेरिका की सबसे बड़ी न्यूक्लियर पावर कंपनी है, वो सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर पावर बनाती है। इसके 21 रिएक्टर्स काम कर रहे हैं और इसके रिएक्टर्स को परमानेंट यूरेनियम की सप्लाई चाहिए लगातार, जिससे कि वो बिजली का उत्पादन कर सके। अब कॉन्स्टलेशन इस दिक्कत में है कि उसे यूरेनियम की सप्लाई आने वाले समय में कैसे मिलेगी। यहाँ ध्यान रखना ज़रूरी है कि यूरेनियम की आपूर्ति महीने दो महीने के लिए नहीं होती, बहुत लंबे समय के लिए तय करनी पड़ती, दस दस साल पंद्रह पंद्रह साल के लिए, क्योंकि उसके आधार पर ही यूरेनियम की खुदाई होगी, फिर निकाला जाएगा और फिर उसे इनरिच किया जाएगा।
समय के
यूरेनियम चूंकि एक, एक रिस्की और स्ट्रेटजिक मिनरल है, तो उस पर बहुत सारी मंजूरियाँ हैं, बहुत सारी शर्तें हैं, इसको ट्रेड लेकर दुनिया में बहुत सारी शर्तें, इन सब का पालन करते हुए बहुत लिमिटेड सप्लायर हैं दुनिया में जो यूरेनियम बेचते हैं और बहुत लिमिटेड बायर हैं और ट्रेडर हैं जो इसका इसका ट्रेड करते हैं। अमेरिका की ज़रूरत का करीब 35 परसेंट यूरेनियम कजाकिस्तान से आता है। माना जाता है कि इसमें बहुत सारा यूरेनियम रशिया के थ्रू आता है, जिसमें कि जिनका एनरिचमेंट रशिया में होता है, और करीब 15 परसेंट कनाडा से आता है, 14 परसेंट सीधे रूस से, से आयात किया जाता है।
चूंकि कजाकिस्तान की यूरेनियम की इनरिचमेंट, कजाकी यूरेनियम का इनरिचमेंट Russia से होता है क्योंकि निर्भरता वहां पे है, तो इसलिए अगर रूस से यूरेनियम का एक्सपोर्ट बंद हो जाता है, अगर अमेरिका अपने प्रतिबंधों की झोंक में यूरेनियम पर भी प्रतिबंध लगा देता कोयला और गैस की तरह, तो रूस से मिलने वाले यूरेनियम का कोई विकल्प उपलब्ध नहीं था। दुनिया में कहीं कोई वैकल्पिक आपूर्ति नहीं थी जिसके जरिए रूस के बिजली घर चलाए जा सकते, क्योंकि न्यूक्लियर इनरिचमेंट की सुविधाएं पूरी दुनिया में सीमित हैं, कई कुछ देशों के पास ही हैं और उसके लिए भी सप्लायर्स ने लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट कर रखे हैं, उन्हीं एग्रीमेंट के तहत यूरेनियम की आपूर्ति की जाती है।
तो सर, आ, क्या रूस की ताकत इस मामले में, इस मोर्चे में इतनी ज़्यादा है कि रूस का विकल्प ही पूरी दुनिया में नहीं है?
हाँ, अमेरिका के लिए तो कम से कम, चूंकि अमेरिका की न्यूक्लियर एनर्जी की बड़ी डिपेंडेंस है और अमेरिका के नाभिकीय संयंत्रों की में, में जिस तरीके की व्यवस्था है उसकी आ, उसकी विकल्प कम है। है। अब क्या हुआ कि एक साल बीत गए रूस के प्रतिबंध को, अमेरिका को कोई सप्लायर नहीं मिला। पूरे एक साल में सारी कोशिश कर ली गई, पर जितना यूरेनियम अकेले रूस दे रहा था उतना यूरेनियम सप्लाई करने वाला कोई अब सप्लायर नहीं मिला है। अभी अमेरिका ने कनाडा की एक कंपनी है कैमको, जो दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी यूरेनियम सप्लायर है, कैमको सबसे ज़्यादा यूरेनियम देती है, उससे बात करनी शुरू की है। उसको इस बात के लिए तैयार किया जा रहा है कि अपनी यूरेनियम माइंस जो उसने खोज कर रखी पर उनका उत्पादन नहीं कर रहा, उसमें उत्पादन शुरू करे। कनाडा की एक और कंपनी है ग्लोबल एटॉमिक, जिससे नाइजर में उसकी एक माइन है अफ्रीका में, जहां से यूरेनियम के, के उत्पादन शुरू करने की बात की जा रही है। आ, लेकिन ये सब बड़े लंबे समय के काम है। अचानक तत्काल एक फ़ोन कॉल पर यूरेनियम का न तो उत्पादन शुरू हो सकता है, न उसकी खदानें खोली जा सकती हैं, पर बिजली घरों को तो, तो यूरेनियम की आपूर्ति नियमित रूप से चाहिए।
रोज चाहिए।
तो कैमको और ग्लोबल एटॉमिक को समझाने की कोशिश की जा रही। कितनी अजीब सी असंगति और कितनी अजीब अजीब उलझन है अमेरिका के भीतर, अमेरिका के के, आ, के अखबारों से और अगर आप अमेरिका के विशेषज्ञों से बात करें कि रूस की कंपनी रोस्तोम सबसे बड़ी यूरेनियम सप्लायर है, सबसे बड़ी न्यूक्लियर फ्यूल सप्लायर है। ये कंपनी रूस की सेना के साथ काम करती है क्योंकि ये रशियन डिफेंस के साथ जुड़ी हुई कंपनी है और उसी सेना के साथ काम करती है जो रूस पर हमला कर रही है, और इसलिए अमेर और उसी सेना को, को रोकने के लिए अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है। लेकिन यूरेनियम के कारण अमेरिका के नीति निर्माताओं को अपना चेहरा बचाना मुश्किल हो रहा है अमेरिका की पॉलिटिक्स के भीतर कि रोस्तोम के साथ आप डील कर रहे हैं और वही रोस्तोम यूक्रेन पर यूक्रेन पर हमला कर रही है और उसे उसका उस पर आप प्रतिबंध लगा रहे हैं।
यूक्रेन पर हमला कर रही है।
अब हो हुआ यह है कि स्थिति चूंकि राजनीतिक रूप से बेहद जटिल है और अमेरिका के लिए सम, के, के लिए आंतरिक तौर पर संभालना मुश्किल हो रहा है, तो अमेरिका के की जो संसदीय समिति है उसने रूस की यूरेनियम पर रोक के लिए कानून के मसौदे को भी मंजूरी दे दी है कि बहुत हुआ बहुत, अब इससे इसके आगे हम रूस का यूरेनियम नहीं खरीदेंगे, इसे नहीं लिया जाएगा।
हाँ, एक सांसद हैं, सीनेटर हैं, हैं कैथे मैकमॉरिस रोजर्स, उन्होंने ये बिल पेश किया है जिसको कि इन प्रिंसिपल मंजूरी मिल गई है। इधर अमेरिका की सीनेट कमेटी, देखिए राजनीतिक रूप से कितनी गहमा गहमी, कांग्रेस ने अलग बिल का मसौदा मंजूर किया, अमेरिका की सीनेट कमेटी एक और कानून पर विचार कर रही है जो रूस से यूरेनियम का इंपोर्ट रोकने पर है। वो सीनेट कमेटी एक पैरेलल कानून पर विचार कर रही है। लेकिन इन सारे कानूनों की तैयारी के बीच भी शुभम, अमेरिका के नेताओं को अपनी हकीकत मालूम है है उन्हें तत्काल दुनिया में कहीं यूरेनियम मिलने वाला नहीं है, ना कनाडा से ना बाकी जगह से। इसलिए जो हाउस कमेटी में बिल भी गया है उसमें यूरेनियम पर तत्काल रोक की कोई तैयारी नहीं की गई। वो बिल का ये नहीं है कि आज से ही सैंक्शंस लगा दी जाएं और रूस का यूरेनियम नहीं मांगा मांगा जाए, बल्कि ये है कि रूस का यूरेनियम 2028 तक आता रहेगा, यानी अगले चार पाँच साल और इम्पोर्ट होता रहेगा, फिर धीरे धीरे इस पर निर्भरता घटती रहेगी। तो दिलचस्प चीज़ देखिए कि आप रूस, लोग अपनी बहसों में रूस और अमेरिका के पक्ष लेकर एक दूसरे से लड़ते रहते हैं राजनीतिक रूप से। जंग में अलग अलग तरीके की भावनात्मक बहसें होती हैं, चर्चाएं होती हैं, पर पर्दे के पीछे तो कुछ और ही और ही चलता रहता है।
और ही चल रहा।
तो मैं जब ये पूरा किस्सा पढ़ रहा था और इस इकोनॉमिकम को लिख रहा था तो मुझे दुष्यंत कुमार का एक शेर याद आ गया, बेहद दिलचस्प शेर जो इस जो इस पूरी घटनाक्रम में के हिसाब से काफ़ी मौजू है। तो दुष्यंत का शेर है ना कि मसलहत आमेज़ होते हैं सियासत के कदम, मसलहत आमेज़ होते हैं सियासत के कदम, तू ना समझेगा सियासत तू अभी नादान है। तो दुनिया लड़ रही है रूस और अमेरिका के युद्ध के बीच में, और अमेरिका के घरों में जो बिजली पहुंच रही है वो रूस के यूरेनियम से बन रही है।
और ये निश्चित बात है कि आपने प्रतिबंधों की इतनी शोर में, गूंज में ये सुना ही नहीं होगा कि ऐसा भी कुछ है जिस पर प्रतिबंध लगा ही नहीं है। और इकोनॉमिकम का काम था, मनी सेंट्रल का काम था, Money9 का काम था कि आप तक ये जानकारी भी पहुंचे। आगे बढ़ते हैं, अब बारी आपके सवालों के जवाब की। सर, पहला सवाल जो है वो आया है अभिषेक जी का। अभिषेक जी ये जानने चाह, आदित्य जी का, सॉरी, आदित्य जी जानना चाहते हैं कि महंगी बिजली से बड़ा बुरा असर पड़ रहा है मध्यम वर्ग पर, भविष्य में महंगाई रोकने के लिए सरकारें क्या कर सकती हैं बिजली की?
बिजली की महंगाई महंगाई रोकने या बिजली की महंगाई यहाँ से आगे ना बढ़े इसकी दुआ करिए, क्योंकि इसके आगे बढ़ने की कई सारी गुंजाइश है। भारत का पूरा बिजली ढांचा बुरी तरह अक्षम है और पिछले 10-15 सालों में केंद्र सरकार, राज्य सरकारें बिजली घरों को, बिजली बोर्डों को सिर्फ पैसा दे रही हैं। कई सारे आयाम हैं बिजली की भारत में महंगाई की। एक तो भारत में बिजली की महंगाई कोयले से शुरू होती है, क्योंकि कोयला महंगा है, कोयले पर जीएसटी है और कोयले पर टैक्स बहुत ज़्यादा है, तो कोयले की महंगाई आकर आपको बिजली के तौर पर आ, पर फलित होती है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया में सबसे महंगी बिजली वाले देशों में भारत इस समय शामिल है और कई राज्यों में तो बिजली की दरें आठ नौ यूनिट आ, आ, आठ आठ नौ रुपये पर यूनिट तक है। तो पहली चीज़ तो कोयला महंगा, दूसरे बात उसकी ढुलाई महंगी जो कि ट्रेन के जरिए होती, और तीसरी सबसे बड़ी चीज़ है कि भारत में बिजली दरों का ढांचा अजीब सा मकड़ जाल है। अगर आपको किसी छोटे कस्बे में बिजली का पोल याद हो जिससे एक हज़ार कनेक्शन निकलते थे, आपको ढूंढना मुश्किल हो जाता था, लगभग वैसी ही परिस्थिति बिजली दरों के ढांचे की है। एक एक राज्य में बिजली की पचास पचास अलग अलग दरें हैं, लोड पर आधारित, कंज्यूमर्स पर आधारित। इस सब के बीच में बिजली की चोरी काफ़ी ज़्यादा है, बिजली के की ट्रांसमिशन लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं और कंपनियाँ अक्षम हैं। सबसे बड़ी खलनायक बिजली की दरें बढ़ने में सरकार खुद है, क्योंकि सरकार ही अपनी बिजली का बिजली घरों को और बिजली वितरण कंपनियों को पैसा नहीं चुकाती अपनी ही खपत का। कई राज्यों में राज्य सरकारों पर, राज्य सरकारों की, की इकाइयों पर, अधिकरणों पर, प्रशासन पर बिजली के का पैसा बकाया है। जब तक ये पूरी पावर की अर्थव्यवस्था ठीक नहीं होगी, सस्ती नहीं होगी, तब तक बिजली सस्ते होने की कोई गुंजाइश नहीं है। और मैं आदित्य जी की चिंता से इस मामले में इत्तेफाक करता हूँ कि दुनिया में जितनी भी सफल अर्थव्यवस्थाएं हैं वो वो एक चीज़ हमेशा सस्ती रखती हैं और वो है एनर्जी, ऊर्जा।
एनर्जी,
अगर आपको अर्थव्यवस्था में सफल होना है, लागत कम करनी है, तो ऊर्जा की लागत कम से कम रखिए। पर हमारा दुर्भाग्य है कि भारत में यह सबसे महंगी है किसी भी तरीके की एनर्जी, चाहे वो गैस हो, चाहे वो कोयला हो, चाहे वो पेट्रोल हो और चाहे वो बिजली हो, सारी एनर्जी, पूरी एनर्जी बास्केट भारत की इन्फ्लेशन का गढ़ है और इस वजह से भारत में हर चीज़ महंगी होती है सामान्य से ज़्यादा।
दूसरा सवाल पानी पर है सर, नवल किशोर जी का सवाल है। नवल किशोर जी ये कह रहे हैं कि भारत में जल संसाधनों की वर्तमान स्थिति क्या है और भावी पीढ़ियों पर इसका असर ना हो कोई नकारात्मक, इसके लिए सरकारें क्या करें?
वर्तमान स्थिति हमने आपको बताई आ, उस कार्य पिछले इकोनॉमिकम में, जिन लोगों ने उसको नहीं देखा तो उसे विस्तार से इकोनॉमिकम को देख लें कि भारत में जल संसाधनों की मौजूदा स्थिति, खपत और वाटर के ट्रेड की क्या परिस्थिति है। पर आ, भारत की कृषि जो सबसे ज़्यादा पानी की खपत करती है, उसके कामकाज के तौर तरीके में बदलाव करने की ज़रूरत होगी। भारत में फसलों का पैटर्न बदलना होगा। जिन हिस्सों में ज़्यादा पानी है उस उन हिस्सों में में ज़्यादा पानी वाली वाटर गजलिंग क्रॉप्स लगानी होंगी और दूसरी जगह दूसरी फसलों की खेती करनी होगी। ये पैटर्न बात करने में तो आसान है, पर इसे लागू करना बहुत मुश्किल है और कठिन है, क्योंकि किसानों को बड़े पैमाने पर तैयार करना होगा। दूसरा तरीका, दूसरा रास्ता यह है कि ऐसी तकनीकों का इस्तेमाल करना पड़ेगा जिन तकनीकों से पानी, कम पानी में फसलें पैदा हो सकें, और इसके लिए ऐसे बीज, ऐसे तौर तरीकों का आ, का प्रयोग करना होगा। शहरी इलाकों में पानी के लिए नियम बनाए जाएंगे। आपको याद होगा शुभम की हाल फिलहाल में दो एक साल पहले आ, योजना आयोग ने भी भारत में वाटर की ट्रेडिंग को लेकर, पान, पानी की बिक्री को लेकर, पानी की खपत पर फीस बढ़ाने जैसे नियम भी तय किए थे। लेकिन हाँ, पानी आ, की आपूर्ति लगातार घट रही है, ये बात सही है। और अगर भारत की खेती का तरीका नहीं बदला तो आप जैसे देखिए भारत के आ, इस बार के मानसून में भारत के एक हिस्से में जहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती थी वहाँ पानी की इस बार कमी दिखाई दे रही है।
कमी दिखाई दे। आगे बढ़ते हैं सर, इनकम की बात में क्या खास है?
इनकम की बात में इस बार आप हमारा फार्मूला गुरु देखिए Money9 पर। आईपीओ का मौसम है, कई सारे लंबे समय के बाद एलआईसी के बाद आईपीओ की एक बार फिर से इनिशियल पब्लिक ऑफर्स की एक बार नई खेप आना शुरू हुई है। कुछ सफल हैं, एक दो आईपीओ असफल हैं, कुछ आईपीओ तो वापस लेने पड़े हैं। इस भे इस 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 शोर में फिर आप कहीं ना फंस जाएं, कहीं आपके हाथ कोई गलत आईपीओ ना लग जाए जिसमें कि आपकी लगाई हुई लागत भी ना लौट सके, जैसे कि हमने नायका या बाकी स्टॉक्स में देखा है। इसलिए आप इस फार्मूला गुरु को ज़रूर देखिए और ये जानिए कि कौन से आईपीओ बाज़ार में आ रहे हैं, वो निवेश के लायक हैं और उनमें सही क्यों चुने। और लगातार Money9 के साथ बने रहिए, क्योंकि हेलो Money9 पर हम लगातार वाह क्या आईपीओ है करके एक पूरा हिस्सा लेकर आते हैं, जिसमें हम आपको तुरंत उस हफ्ते खुलने वाले आईपीओ की पूरी एनालिसिस विस्तार विश्लेषण के साथ बताते हैं कि उनमें आपके लिए निवेश करना ज़रूरी है कि नहीं है। क्योंकि जब भी आईपीओ आईपीओ आते हैं तो हमें एक किस्म की फ्रिंजी, एक किस्म का आ, की आ, की दौड़ दिखती है कि उसमें आईपीओ में उनको हिस्सेदारी मिल जाए। तो इस बार का फार्मूला गुरु देखकर समझिए और विपुल सिंह के साथ हेलो Money9 ज़रूर देखिए, वहाँ आपको हर आईपीओ की ताज़ा जानकारी दो टूक स्पष्ट रूप से मिलेगी।
तो इनकम की बात में इस बार आईपीओ है, कमाइए, कैसे कमाइए, कहाँ से दूर रहिए। कमाई ना कर रहे हैं तो अपनी कम से कम निवेश को, बचत को चूना मत लगने दीजिए। इस सब के लिए आपको अपडेट रहना अगर आईपीओ मार्केट से, तो दो चीज़ें, फार्मूला गुरु और हेलो Money9 का आईपीओ सेगमेंट। वाह क्या आईपीओ है। सर आगे किस्सों के सिक्के में?
हाँ, आज किस्सों का कोई सिक्का नहीं। Money9 में कई सारे महत्वपूर्ण बदलाव इस महीने आपके पास सूचना के तौर पर आते रहेंगे। कई सारी बड़ी सरप्राइजेस हमारे पास आ रही हैं जो हम आपको बताते रहेंगे। आ, हम लोग कई सारी चीज़ें बदल रहे हैं। किस्सों का सिक्का एक नए कलेवर में, एक नए नई व्यवस्था के साथ इस महीने आपके पास आएगा और वो महीने में एक बार होगा, विस्तृत जानकारी के साथ थोड़ा दिलचस्प और बड़ा और अनोखा किस्सा लेकर हम आपके पास वापस लौटेंगे। आ, एक उसका नया स्वरूप पूरी तरह से तैयार किया जा रहा है। तो इस हफ्ते किस्सों के सिक्के के लिए माफ़ करिए, लेकिन किस्सों के सिक्के की नई किश्त पर काम शुरू हो चुका है।
सर चलते चलते कोई वेब स्टोरी, वेब सीरीज या आ, कोई किताब?
एक किताब मैं पढ़ रहा हूँ, थोड़ी सी अनोखी सी किताब है, इसका नाम भी बहुत अजीब सा है। इस किताब का नाम है दोज बास्टर्ड्स। किताब में किताब का नाम है those bastards, 69 essays on life, creativity and meaning. बेहद दिलचस्प किताब है, है इसके लेखक है जॉर्ज डिलियन। ये किताब कुछ बेहद अनोखे सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करती करती है, जैसे कि आ, आपको क्या पहनना और क्या खाना चाहिए, ये बताने की कोशिश करती है कि आप दुनिया में कुछ लोग जो सुसाइड कमिट कर लेते हैं पर बाकी लोग कुछ क्यों नहीं करते। क्रिएटिविटी से जुड़े हुए, ज़िंदगी से जुड़े हुए तमाम पहलुओं पर बेहद बेहद कैंडिड ढंग से ह्यूमर के साथ, तथ्य के साथ ये किताब लिखी गई। काफ़ी चर्चित किताब रही है, है और एक किस्म का लिटरेरी सेंसेशन रही है ये किताब दोस्त बास्टर्स जॉर्ज डिलियन की। अगर आप पढ़ना चाहें इस तरीके की किताबों में तो इसे ज़रूर पढ़ें।
तो ये था हमारा आज का economicom. पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अपने सुझाव, अपने सवाल जरूर भेजिए, अगले शो में उनको शामिल करेंगे। नए बदलाव आ रहे हैं, बने रहिए Money9 के साथ इन बदलावों की जानकारी के लिए। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।